भारत में इलाज कराने आए बांग्लादेशी सांसद की हत्या। 12 मई को इलाज के लिए आए थे भारत, हो गए थे लापता। फ्लैट में मिले खून के निशान, लेकिन नहीं बरामद हुआ शव। सबसे बड़ा सवाल, भारत में कैसे हो गई बांग्लादेशी सांसद की हत्या? भारत में लापता हुए बांग्लादेशी सांसद अनवारुल अजीम अनार की कोलकाता में हत्या कर दी गई और इस संबंध में तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। बांग्लादेश के गृह मंत्री असदुज्जमा खान ने संवाददाताओं से कहा कि भारत में लापता हुए आवामी लीग के सांसद अनवारुल अजीम अनार की कोलकाता के एक फ्लैट में हत्या कर दी गई। बांग्लादेश के गृह मंत्री ने बताया कि अभी तक हमें जो जानकारी मिली है, उसके मुताबिक हत्या में शामिल सभी हत्यारे बांग्लादेशी हैं। यह एक सुनियोजित हत्या थी। खबर के मुताबिक मंत्री ने कहा कि बांग्लादेश पुलिस ने छप्पन वर्षीय सांसद की हत्या के संबंध में तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। बांग्लादेशी अखबार के अनुसार एक डिप्टी पुलिस कमिश्नर के हवाले से बताया गया है कि अजीम का शव बुधवार की सुबह कोलकाता के न्यू टाउन में संजीवा गार्डन के एक खाली पड़े फ्लैट से बरामद किया गया। रिपोर्ट में अपने सूत्रों के हवाले से कहा गया है कि यह फ्लैट एक एक्साइज ड्यूटी अधिकारी का है। जब उनके शव को लेकर सवाल किया गया तो मंत्री ने कहा है कि उन्हें अभी इनकी कोई जानकारी नहीं मिली है। इस बारे में अभी जानकारी मिलना बाकी है। जैसे ही यह जानकारी मिलती है तो उस खबर की वो पुष्टि करेंगे। असदुज्जमा ने कहा कि वो जल्द ही इस मामले में हत्या की वजहों का खुलासा करेंगे। इस मामले में भारत की पुलिस भी जानकारी जुटा रही है। लेकिन इस मामले में सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि भारत आए एक सांसद की हत्या कैसे हो जाती है। तीन दिन तक एक सांसद भारत में आकर लापता होते हैं, लेकिन उनकी खबर किसी को नहीं मिलती है। मिली जानकारी के अनुसार सांसद अनवारुल अजीम 12 मई को इलाज के लिए भारत आए थे, लेकिन दो दिन बाद ही वो लापता हो गए थे। बांग्लादेश सरकार ने अपने सांसद का पता लगाने के लिए भारत सरकार से मदद की मांग भी की थी। 19 मई को मुजफ्फरपुर के बाद जब उनका फ़ोन बंद हुआ तो उसके बाद उनकी कोई जानकारी नहीं मिल रही थी, उनसे कोई कांटेक्ट नहीं हो पा रहा था। उनकी बेटी लगातार उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उनसे कोई कांटेक्ट नहीं हो पा रहा था। पीएमओ इसकी तलाश में बांग्लादेश सरकार और भारतीय एजेंसियों के संपर्क में भी था। सांसद के परिवार ने बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना से इस बारे में चिंता भी जताई थी। उन्होंने लापता सांसद का पता लगाने के लिए दिल्ली और कोलकाता में राजनयिकों से संपर्क भी किया था। कोलकाता में बांग्लादेशी दूतावास भी मामले की जांच कर रहा था। वहीं एक अखबार के खबर के अनुसार अजीम की बेटी फिरदौस ने मंगलवार को ढाका मेट्रोपॉलिटन पुलिस खुफिया विभाग में अपने पिता के लापता होने की शिकायत भी दर्ज करवाई थी। बाकी इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और देखते रहें Sach Talks न्यूज।